आप सभी को जैम सेके परमीश्वर के इस वचन के मनन के समय में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे परमीश्वर पवित्र है पहला पत्रस उसका एक का सोला कहता है पवित्र बनू क्योंकि मैं पवित्र हूँ वचन हमें पवित्र बनने के लिए क्यों कहता है क्यूंकि उसका स्वर्ग पवित्र है उसकी आत्मा पवित्र है उसका वचन पवित्र है उसका पुद्र पवित्र है और उसका लहू पवित्र है सबसे बड़ी बात उसकी उपस्थिती पवित्र है तो उस पर विश्वास करने वाले अपवित्र कैसे हो सकते हैं आप और मैं अपवित्र कैसे हो सकते हैं वो चाहता है कि उस पर विश्वास करने वाले भी पवित्र हो अब सवाल ये है कि एक पापी इंसान पवित्र कैसे हो सकता है प्रभु येश्य मसी के बलिदान के द्वारा वचन के द्वारा जलका बब्तस्मा लेकर प्रभु येश्य मसी के लहू के द्वारा सच्चे वचन के द्वारा और पवित्रात्मा के द्वारा ये पवित्रताई के गुन हम सब को अपने जीवन में हर पल, हर दिन अपने जीवन में हमें व्यापन करना है आयम प्रात्ना करे प्रभू येश्यमसी आज जब हमने आपके पवित्रताई के जीवन के बारे में देखा प्रभू आप पवित्र हैं, आप निश्कलंक रहे, इस दुनिया के आपके सफर में भी आप निश्कलंक रहे प्रभू, प्रभू आपके उपर कोई दाद नहीं था, प्रभू लोगों ने बहुत कुछ बोला आपके लिए, लेकिन आप पवित्र हैं, आप पवित्र थे और आप पवि प्रबूर प्रमिष्वर जब हम पवित्रताई से अपवित्र aç चीजों के पीछे भा假ते हैं, जब हम संसार के उन चीजों के पीछे भागते हैं प्रबूँ, ये शुमसी हमें आपके इस गौन के आवशकता है। सामर्द की आवशक्ता है प्रबू परमेश्वर जैसे कि आपका वचन कहता है कि हम अशुद होने के लिए नहीं हम पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं प्रबू हमें खास कर आपकी आवशक्ता है अपने इस संसारिक जीवन में प्रबू जब हम एक गलत फैसला लेने जाते हैं जब हम अपवित्रता की ओर बढ़ते हैं प्रभू जब शैतान हमारे दिलों को भटकाता है प्रभू जब शैतान हमारे सामने अपवित्र चीजे लेकर आता है प्रभू परमेश्वर येश्व मसी सिर्फ और सर्फ हमें आपकी जरूरत है प्रभू इन सभी गुणों से प्रभू हम आपकी तरह बनने पाए हम आपके समान परमेश्वर पवित्रताई और निश्कलंकता का जीवन व्यतीत करने पाए यहोवा परमेश्वर आज के दिन में यही हमारी प्रात्ना है प्रभू कि हम अपना जीवन का हर एक दिन पवित्रताई से बिता है यह श्मसी आपके पवित्र और मीठे नाम से मांग लेते हैं आमेन